हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आप्टिमिस्टिक स्टेडिज, आप सभी का स्वागत है आज हम CGTET और CTET के लिए Child Development and Pedagogy बालविका सेवं सिक्षा शास्त्र का वन लाइनर कोशिन देखने जा रहे हैं वन लाइनर कोशिन इसलिए देखने जा रहे हैं क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपका CGTET का एक्जाम बहुत ही नजदीक है 18 सितंबर को आपका एक्जाम है तो कुछ चीजे ऐसी हैं जो कि आप लोगों को बिल्कुल याद हो जानी चाहिए कि जैसे ही आप कोशन देखे तुरंट उसमें आपको अपना टाइम ना ज़्यादा व्यतीत करना पड़े और आप तुरंट वो आंसर को मांग करें और आगे बढ़ें क्यों? क्योंकि आपके में syllabus में maths भी दिया हुआ है तो उसको solve करने में भी आपको समय लग जाएगा तो इसी तरीके से और भी चीजे है जो कि बहुत सारी चीजे आपको याद करनी है तो वन लाइनर एक ऐसा एक portion हो जाएगा जहां पर बहुत सारी चीजे आप लोगों को याद करनी पड़ेंगी ठीक है? और यदि ये चीजे आपको याद हो जाती है तो वो आपके एक्जामें बहुत जादा benefit करने वाला है तो आज की class में हम बालविका सेवन सिक्षा शास्तर की one liner questions देखेंगे ठीक तो फिर चलिए फिर हम आज की class को start करेंगे लेकिन class start करनी से पहले यदि आप चैनल में पहल जानकारी थी कि यदि आप में से कोई भी इच्छुक है CGTED की preparation optimistic studies के साथ करने के लिए तो आप विलकुल ये course को join कर सकते हैं जो कि अब हमारी mobile app में ये course उपलब्द हो गया है अधिक जानकारी के लिए आप देगे इस number पर हमें संबर्ख कर सकते हैं चाहे आपको जिस भी कोई भी समस्या परिशानी आती है course को join करने के लिए या फिर आपको किसी भी प्रकार की कोई जानकारी चाहिए इस course से समध्य तो आप निश्यत रूप से ही आप हमें call कर सकते हैं आप हमसे contact कर सकते हैं ताथ में आपको mobile आपकी link description box में भी मिल जाएगी comment section में पिंड comment में भी रहेंगी या फिर आप Google Play Store से directly जाकर कि Optimistic Studies यदी आप सर्च करेंगे तो इस तरीके का logo आपको बना हुआ दिखाए देगा तो उसको आपको download कर लेना है और वहां से आप इस course को join कर सकते हैं तो चलिए फिर हम आज की class को start करेंगे जहां हम one liner question देखने जा रहे हैं बाल है ये first क्या बताया गया कि सिक्षा मनोवज्ञान आवश्चक है तो सिक्षा मनोवज्ञान किसके लिए आवश्चक है तो सिक्षा के लिए एवं अभी भावकों के लिए सिक्षा मनोवज्ञान आवश्चक है फिर उसके बाद आता है सिक्षा मनोवज्ञान आपको आज ब बात करें तो कहीं न कहीं ये प्रशन बिल्कुल पूछे गए हैं इसलिए आप लोगों को ये प्रशन याद हो जाने चाहिए ये वन लाइनस ठीक सिक्षा मनुवज्यान का मुख्य संबंद सीखने से है या कथन किसका है तो आप ये देख रहे हैं सीखना ठीक ये क्या लिख हुआ है सिक्षा मनुवज्यान का मुख्य संबंद सीखने से है सा से सीखना और सा से सोरे सा से सीखना सा से सोरे सोरे के साथ में याद रखना यान टेल फ्रॉड ठीक है टेल फ्रॉड तो सा से सीखना सा से सोरे ये कथन किसका है कि सिक्षा मनुवज्यान का संबंद सीखने स यह कातन सौरे का है, ठीक, सौरे एवं टेल फ्रॉड का है, फिर मनोवेग्यान की आधारशिला किस पुस्तक में रखी गई, तो मनोवेग्यान की आधारशिला, प्रिंसिपल ओफ साइकलोजी, मनोवेग्यान के सिद्धान्त में रखी गई है, ठीक, फिर पूछा गया है, अम आधार शिला रखी गई है, किसकी तो मनोवेग्यान की आधार शिला रखी गई है, कहां प्रकाशित हुई थे हैं, तो अमेरिका में प्रकाशित हुई है, लेखक कौन है, तो वीलियम जीम्स है, ठीक, फिर सिक्षा मनोवेग्यान का वर्तमान स्वरूप कैसा है, तो यह इसका स्वरूब अब व्यापक है क्या है व्यापक है सिक्षा मनवज्ञान का वर्तमान स्वरूब गारिसन के अनुसार सिक्षा मनवज्ञान का उद्देश क्या है तो सिक्षा मनवज्ञान का उद्देश व्यवहार का ज्ञान है देखिए जब यह सिक्षा मनुविज्यान की यदि हम बात करें तो हमने इसिक्षा मनुविज्यान क्या होता है तो हमने डिसकस किया हुआ है मैंने आप लोगों को पढ़ाया हुआ है ठीक है तो हमने बात आपको बता रहे हैं तो हमनुविज्यान से सम्भन के तो सिक्षा मनुविज्यान का 16 जिए श्यताब्दी में सिर्छा मनुविज्यान को क्या बोला जाता था आत्मा का ग्ony on का इसे क्यों कहा जाता था क्योंकि psychology देखेंगे यदि आप तो ये किस तरीके से लखा रहाता है psychology ठीक है तो psycho ये psycho और logus psycho और logus का मतलब होता है study और psycho का मतलब होता है आत्मा तो आत्मा का ज्यान ही क्या कहलाया शोलवी शताबदी में तो वो ही कहलाता था educational psychology ठीक फिर उसके मनोवे ज्यान की यदि हम बात करें ठीक है तो आत्मा का ज्यान ही मनोवे ज्यान कहाने लग गया फिर 17 वी शताबदी की यदि हम बात करें तो बोले नहीं नहीं आत्मा का ये ज्यान नहीं है प्रेजिंट में वर्तमान में बीसवी शताब्दी की यदि हम बात करते हैं ठीक है तो यदि हम बात करें अभी तो कि बीसवी शताब्दी में इसका स्वरूप क्या हुआ यदि हम बात करेंगे तो बीसवी शताब्दी में इसका स्वरूप निखर करके आया कि ये क्या है तो कि behavior को पढ़ना जली हम जाने तो इसका मतलब की psychology हम समझ रहे हैं psychology है ये थी तो अभी present में यदि हम बात करते हैं तो इसका मुख्य उद्देश क्या है तो व्यवहार का ज्यान है क्या है व्यवहार का ज्यान और ये बात आप देख रहे हैं तो garrison ने या फिर हम बोच सकते garr daisne की अनुसाश सिक्षा मनवज्ञान का उद्देश क्या है तो व्यवहार का ज्यान है ये समझ में आया पहले बोला गया आत्मा का ज्यान अगया वने नई नहीं ये तो मन का ज्यान है फिर बीसवीश रताप्ति में बुगा जो सर्वुत्तम प्रयोग यहां पर आप देख रहे हैं सर्वुत्तम बोला गया है तो इसका मतलब सिक्षा मनुवज्यान के सिध्धान्तों का सर्वुत्तम प्रयोग क्या हुआ तो उत्तम सर्वुत्तम का उत्तम हुआ उत्तम क्या तो उत्तम सिक्षा और उत्तम अधिगम ही क्या है तो ये क्या है इसके सिध्धानतों का सर्वत्तम प्रयोग है ये कौन वो रहा है तो कुप्पु स्वामी ठीक फिर क्या है सिक्षा मनोवग्यान का प्रमुक उद्देश कॉलेसनिक के अनुसार क्या है तो सिक्षा की समस्याओं का समाधान करना तो क्या निकल करके आ जाएगा वही सिक्षा मनोवग्यान का प्रमुक उद्देश होगा याद क्या से करें याद चीज़ें तो होनी चाहिए ना तो देख रहे हम kolesynic क्या है kolesynic स है ना cynic kolesynic यानिकि समस्या का समाधान सिख्षा मनुवग्ण्यान सिख्षा मनुवग्ण्यान क्या सिख्षा आप लोग रिलेट करके याद करना याद तो करना पड़ेगा लेकिन यदि रिलेट हो जाए तो अच्छी बात है फिर उसके बार में क्या लोग के अनुसार सिक्षा मनोवग्यान की कितने उद्देश है तो सिक्षा मनोवग्यान की नौ उद्देश है ठीक किसके अनुसार तो क्या लोगे हैं अनुसार स्कीनर के अनुसार सिक्षा मरवग्यान की सामान्य उद्देश क्या है तो आप बताए कि सामान्य उद्देश सिक्षा मरवग्यान की क्या होने चाहिए आप क्या पढ़ रहे हो बाल, विकास एवं सिक्षाक शास्त्र तो सिक्षा मरवग्यान का उद्देश इसमें क्या होगा सामाने दिश्टी से तो बाल विकास ही तो होगा सामाने दिश्टी से हाँ बलकूर बाल विकास करना है चाहें डवलप्मेंट करना है ठीक है लेकिन यदे हम विसिष्ट उद्देश देखें तो स्कीनर विसिष्ट उद्देश के सम्मंद में क्या बोलते हैं कि सिक्षा मनुवेग्यान का विसिष्ट उद्देश क्या है तो बालकों के वांचिनी वैवहार के अनुरूप सिक्षा के स्तर एवं उद्देश को न निश्चित करने में सहायता करना, याद हुआ, नहीं हुआ, कैसे याद करें, याद हो जाएगा ना, कोई दिक्कत नहीं है, याद करना है ना, वो मेरे पर छोड़ दो, कि याद कैसे करवाना है, मैं आपको याद करवा दोंगी, देखिए, हम सामान्य की बात करते हैं, तो सा सामान्य उद्देश्य क्या होना चाहिए, बाल विकास्त होना चाहिए, क्या पढ़ गया है, बाल विकास्त के अंतरदधी तो यह आता है, तो हाँ, बिल्कुल बाल विकास्त हो गया, यह तो सामान्य किसके सामान्य है, ठीक है, अब इसको याद कैसे करें, यह स्कीनर नहीं कहा है skinner नहीं कहा है तो सामान्य उद्देश जैसे की relate करना तो उसे हम थोड़ा relate करेंगे ही लेकिन जब विस्ष्ट उद्देश की यदि हम बात करें तो देखें सिक्षा मनवग्यान क्या होता है कि जब हम behavior को पढ़ना जान जाते है कि बच्चे के अनुरूप क्या है कि बच्चे को कुछ बच्चे ऐसे होते उनको चीजे जल्दी समझ में आ जाती है बहुत intelligent है कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनको चीजे थोड़ी देर से समझ में आते हैं कुछ बच्चे ऐसे हैं कि वो बिलकुल बहुत ही देर से उनको चीने समझे तो सब के जब हम अनुरूप उनके वांचनी व्यवहारों के अनुरूप आप जब उन्हें सिक्षा प्रदान करेंगे तो यही तो सिक्षा मनुवेग्यान का मुख्य उद्देश होगा या फिर विसिष्ट उद्देश होगा क्यों क्योंकि हमने बच्चे के बिहेवियर को जान दिया है अब हम उनके अनुरूप सिक्षा दे रहे हैं तो इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह विसिष्ट उद्देश के अंतरगत आता है याद रहेगा अब याद रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए किसकी इनर ने साम्माल्य और विसिष्ट के बारे में क्या कहा ठीक फिर उसके बाद में यदि हम आगे देखें तो सिक्ष्या मनोवे ज्यान के शेत्र में वह सभी ज्यान और विधिया समलित हैं जो सीख सीखने की प्रक्रिया से अधिक अच्छी प्रकाय समझने में सहायक हैं यह कतन किसका है तो यह कतन लीका है किसका है लीका है इन्हों ने क्या कहा कि सिक्ष्या मनोवे ज्यान के शेत्र में वह सभी ज्यान और विधिया समलित होनी चाहिए जो सीखने की प्रक्रिया से अधिक अच्छी प्रकाय समझने में सहायक हो, देखिए सीखना है हमें, सीखना है ना, तो सीखने के अंदर गत वो सभी ग्यान आ जाने चाहिए, एवन विधिया आनी चाहिए, कि चलो हम कुछ सीखते हैं, जब हम सीख रहे हैं, तो उस एरिया के हर चीज को आपको सीख जाना है ना, हर चीज को सीख जाना है, अब जैसे कि हम लेट से हम बात करेंगे, आप हम बच्पन से A, B, C, D, ये सब सीखे हैं, A, B, C, D, ठीक, तो हमको ऐसा बोला गया कि नहीं कि वलना A, B, C, D, सीख लो Z, वहाँ पे मत जा, पूरे अलफाबेट को मत जानो, ऐसा तो नहीं था, हमें तो बता दिया गया ना, कि जब इस अलफाबेट होते हैं, A, C, Z तक होते हैं, फिर एक कैपिटल है, फिर स्मॉल लटर पर हमें सिखा दिया गया, तो ये चीजें हमें सिखाए गई हैं, कि नहीं सिखाए गई हैं, बिल्कु सिखाए गई हैं, तो सभी ज्यान और उसकी का कहना है, कि इसी तर्ट सभी ज्यान और विदियां सिख्षा-मनवग्यान की अंतरगत आ जाये, जिससे हमें समझने में बहुती आसानी हो, और हम अच्छी तरग्ये से समझ सके ऐ चीजों को, थीक है, फिर उसके बाद क्या है, गेट्स के अनुसार, सिख्षा-मनवग्या की limitation है तो limitation इन्होंने ये बताया है gates ने बताया है अब gate है तो gate से हम ऐसे कर सकते हैं अच्छा gate है बंद है gate है तो बंद है यानि कि वो क्या कर रहा है limit कर दे रहा है कोई चीज सीमित कैसे हो रही है तो इनका क्या कहना है कि सीमित कैसे होती है तो सीमित इस दिये हो गई सिक्षा मनुवग्यान क्योंकि ये आस्थिर है और क्या है सिक्षा मनुवग्यान परिवर्तन शील है ये परिवर्तित होती रहती है सबकी behaviors तो अलग-अलग परिवर्तन शील है ये और आस्थिर है तो इन्हों ने gates ने क्या कहा कि ये ही न इसकी क्य है, limitation है, यह इसकी सीमा है कि यह आस्तिर है और यह परिवर्तर शील है, drawbacks में हम इसको बोल सकते है इसकी कमियों की रूप में हम बता सकते हैं इसको ठीक है, यह कौन बोले, gate बोले, यानि कि gate ने हमीजा, gate लगिया, सीमा आगई सीमा आगए, तो अस्तिर और परिवर्तर शील कोई चीज है, तो उसको उन्होंने, सिक्षा मनोविज्यान को इसने बोल दिया कि यह सीमित है, ठीक फिर फ्रॉबल ने क्या कहा है sorry, question क्या है, मैंने तो directly आपको answer ही बोल दिया, यहाँ आपक है, अवस्था विशेश की आधार पर ही, हमें किसी को बालक, युवा य व्रद कहना चाहिए आप पहले अवस्था तो देख लीजिए उसके बाद में बोलिए कौन बच्चा है, कौन युवा है कौन व्रद है, है ना यह कौन बोल रहा है, तो फ्रॉबल बोल रहे है, फ्रॉबल का कहना है कि अवस्था की आधार पर किसी को बोलना, अवस्था की आधार ठीक है, तो फ्रॉबल का कहना है, फ्रॉबल बोल रहे है कि कि किसी को बालक बोलना है, बोल दीजिए, कोई दिक्कत यह कौन बोल रहे है? तो curbl बोल रहे हैं ठीक फिर Harvard की अनुसार शिक्षा सिध्धान्तों का आधार क्या होना चाहिए? तो बताइगे कि शिक्षा सिध्धान्तों का आधार क्या बनना चाहिए? तो manuvigyan जानी कि manuvigyan क्यों होना चाहिए कि आप लोगों को, आपको किसी को पढ़ाना है, पहले behavior को जान दीजिए, behavior को जाने ने बच्चा कैसे, कि जिस बच्चे को आप पढ़ा रहे हो, बच्ची को समझ में आ रहे हैं, कि class में intelligent बच्ची की बस उसने मुंडी इला दिया, समझ में आ, हाँ, हाँ, बिलू समझ में आ, और आ आगे बढ़े हैं, नहीं, सिक्षा देना, यदि आप सिक्षा दे रहे हो, तो आपका दायत्व बनता है, कि प्रतिक बच्चा, यनि की class का, प्रतिक बच्चों को समझ में आना चाहिए, हर एक बच्ची को, ये नहीं है कि किसी हुश्यार बच्ची, हुश्यार बच्ची को पासानी से समझा दोगे, कोई बड़ी बात ने, उसको समझाईए न, कि जिसको समझ में देर से आता है, हर बच्च का क्या कहना है, हर बच्च का ये कहना है, कि सिक्षा सिद्धान्तों का आधार ही क्या बनेगा, मनोवेज्ञानिक बनेगा, ठीक है, फिर क्या है, मौन सेरी कि अनुसार एक अध्यापक द्वारा उस थिती में ही सिक्षनकार्य प्रभावी ढंक से किया जा सकता है जब उसे ज्ञान होगा किस चीज का होगा मनोवैज्ञान की प्रयोगात्मक स्वरूप का जान तो गए बहुत सारी चीजे तो पढ़ लिए लेकिन जानी नहीं रहे कि इसको कैसे हमें इसका प्रयोग करना है तो जब मनोवैज्ञान की प्रयोगात्मक स्वरूप का ज्यान यदि हमें है तब जाकर के तो सिक्षनकार्य प्रभावी बनेगा अन्यता नहीं बनेगा अन्यता डिग्रियां तो बहुत सारी हो जाती है लेकिन प्रभावी तो नहीं कर पाते हैं दो प्रभावी जब हो जब आप यूज भी तो करना चाहें यानि कि मनुवज्ञान के प्रयोगात्मक स्वरूप का यदि किसी अध्यापक को ग्यान है तब जा करके तो सिक्षन कारे प्रभावी हो पाएगा बोला किसने तो मौनसरी ने बोला म से मौनसरी और मनुवज्ञान का प्रयोगात्मक स्वरूप म से मौनसरी और म से मनुवज्ञान के प्रयोगात्मक स्वरूप का ग्यान ठीक फिर क्या है वर्तमान समय में सिक्षा मनुवेग्यान की आवशक्ता है क्यों है तो बाल केंद्रित सिक्षा के लिए है सिक्षा बताईए क्यों है बताईए सिक्षा मनुवेग्यान की आवशक्ता ही क्यों है बाल विकास किनर ने क्या बोला बाल विकास यानि कि Child-Oriented Education होनी शाहिए Child-Oriented होनी शाहिए यानि कि बाल केंदरिच सिक्षा होनी शाहिए कि यह नहीं कि हम किसी को कुछ भी कुछ भी बोल रहे हैं बच्चो को तो समझ में आ जाए आप उनकी स्तरका बताईए अब आप Class 1 में पढ़ा रहे हो तो आप Class 1 के बच्चो को कक्षा 11 वी बारवी कि तो सिक्षा नहीं देने लग जाओगे आप उनको उनके According सिक्षा दोगे दोगे की नहीं यह है वर्तमान स्वरूप किसका तो सिक्षा मनुवेग्यान सिक्षा मनुवेग्यान का वर्तमान स्वरूप क्या है कि वो बाल लकेंद्र सिक्षा होनी शाहिए इसलिए सिक्षा मनवग्यान की आवश्रक्ता भी है फिर क्या है वर्तमान समय में सिक्षा मनवग्यान की आवश्रक्ता समझी जाती है क्यों समझी जाती है जिससे बच्चों का सरवांगिन विकास हो सके क्यों आवशकता इसकी समझी गई पहली बात बाल केंद्रित सिक्षा देना है अब वो किवल बाल केंद्रित क्यों किये है हम इसलिए किये है क्योंकि वो जिससे बच्चों का सरवांगिन विकास हो all round development होना चाहिए ना development की यदि हम बात करते हैं तो development क्या होता है development गुणात्मक होता है qualitative होता है जब quality की बात करते हैं तो वहाँ पे सरवांगिन विकास आता है पढ़िये तो ऐसा पढ़िये कि डारकली जिसके लिए पढ़ रहे हो तो डारकली वो exam clear हो जाए इसलिए पढ़ रहे हैं ना कि ने ने यह भी हो गया ठीक है चल रहा है हो गया हाँ पढ़ रहे है ऐसा तो नहीं है तो इसलिए इसकी आवश्रक्ता क्यों समझी गए जिससे सरवांगिन विकास हो सके ठीक फिर क्या है सिक्षा मनौवयवग्यार का प्रमुक लाव क्या है तो बताएए इसका प्रमुक लाव क्या होगा लाव ये होगा जब सिक्षक और सिक्षार् razor थी इनके बीच का सम्झन कैसे होगा जब अच्छा होगा मद होगा पुछे कैसे जिब सिक्षार्ती के behavior को सिक्षक जान गए तो उनको अब वो कैसी education दे रहे है जो उनके अनुरूप है जब बच्चों के अनुरूप जिब सिक्षा है कि हाँ हमे न तो आज की class तो बड़ी अच्छे से समझ में आ गई है जब आज की class अच्छे से समझ में आई है तो बच्चा बड़े interest के साथ में भी पढ़ रहा है और इनके बीच का समझ में अच्छा है अच्छा मुझे न यहां भी जोड़ा doubt है हाँ ठीक है बताओ क्या doubt है बिल्कुर clear हो जाएगा वो doubt भी clear हो गया बच्चे को क्या समझ में आ इतनी complicated से complicated चीज बच्चे को समझ में आ गई ठीक है तो इसका प्रमुख लाब क्या हुआ कि लाब यह हुआ कि उनके बीच का जो संबंध है वो मधूर हो गया किसका तो सिक्षक और सिक्षार्ती का ठीक फिर क्या है कक्षा में छात्रों की उनके विबिनताओं की आधार पर पहचानने के लिए सिक्षक को ग्यान होना चाहिए तो किसका होना चाहिए कैसे पहचानेंगे उनके विबिनता बच्चा तो हरे कलग है एक उश्यार होता है एक थोड़ा सा medium होता है और एक थोड़ा सा और जाधा low care degree में आता है low care degree means उसको थोड़ा देर से समझ में आता है बट स्टिल आपका अधायत वो क्या हर एक बच्चे को समझ में आए तो विबिनताओं को पहचानने के लिए सिक्षक को किस चीश का ग्यान होना चाहिए अधायत विबिनताओं के लिए सिक्षक बच्चे को पता रही हो ना तो चतिसगर सिक्षक भरती नाम से प्ले लिस्ट बनी होई है यह आपका बालविकास यानि कि सीटेट, सीजीट दी दोनों एक्जाम में यह आपके लिए लाब दायक है तो उस वीडियो का आपनों जरूर देखिए तब जाकर कि यह चीजे ना बिल्कुल कठिन नहीं लगेंगी आसान लगेंगी और बड़ा इंटरस्टिंग है यह चाप्टर ठीक है फिर क्या है समय सारणी में गणित विज्यान या कठिन विशे की कालांश पहले क्यों रखे जाते हैं बताईए यह क्यों पहले रखे हैं मनुविज्यान के आधार पर अब बोलोगे कैसे मनुवे ग्यान के अधार पर थोड़ी बात क्लियर नहीं होगी ना कैसे नहीं होगी आप देखो माना ये गया है बहुती शूध के बाद ये निशकर्ष निकाला गया है कि जब बच्चा जब फर्स्ट क्लास लगती है ठीक है तो जब यानि कि एकदम तक पर फिरेड तो उस समय भी कठिन सबजेटा को रख्षो । यह मनुवे ग्यान के आधार पर निशकर्ष निकाला गया है और यही आप से पूछा गया है कि समय सारणी में गड़त विज्ञान ये खड़ेन विश्यों के कालाश पहले क्यों रखे जाते हैं तो मनुविज्ञान के आधार पर ये बच्चों के बेहवियर को पढ़कर के ये निश्करश्वी काला गया है ठीक है फिर क्या आता है कि सफल एवं प्रभावी सिक्षा अधिकम प्रक्रिया के लिए आवश्यक है क्या आवश्यक है तो सिक्षण अधिकम सामगरी का प्रयोग सिक्षण अधिकम सामगरी का प्रयोग एवं सिक्षा मनुविज्ञान के सिधान्तु का प्रयोग जब आप सिक्षण अधिकम सामगरी का प्रयोग करना जानगा है तब तो जाकर कि सफल एकम प्रभावी सिक्षा अधिकम यानि कि तब हो पाएगा यानि कि प्रभावशाली सिक्षा अधिकम हो पाएगा ठीक है फिर और क्या बताएगा कि सिक्षा मनोविग्यान के सिध्धान का प्रयोग भी करना आना चाहिए इसके जो सिध्धानत है वो आने चाहिए हमें यूज करना कि अच्छा यह सिख्षामनवग्यान की यह सिध्धानत हमें इस तरीके से उनको यूज करना है उसका प्रयोग आत्मक ग्यान तो होना चाहिए तब तुझा कर कि सिख्षामनवग् क्यों? क्योंकि आप behavior को जान गए ना आप behavior को जान गए कब कहा कैसे किसको क्या बताना है तो आप बिल्कुल बता देंगे ठीक है? फिर क्या है? छात्रों की योगिता एवं भुची के आधार पर पार्टिकर निर्माण में योगदान होता है किसका तो सिक्षा मनोवे ज्यान का छात्रों की योगिता है मैं पुछा गया है कि बुद्धी परिक्षण विशय है आप बुद्धी का परिक्षण कैसे करोगे बुद्धी का परिक्षण करोगे सिक्षा मनोवे ज्यान की त्वारा कैसे करोगे बुद्धी का परिक्षण जैसे कि मैंने आपको बताया है बोला गया कि माइंड को पढ़ने का है माइंड को पढ़ने का है माइंड को पढ़ने का है इसका यह क्या मतलब गवा यनि कि यहाँ पर मन को पढ़ा पहले तो आग्मा को पढ़ा गया मन को पढ़ा गया, बुद्धी को पढ़ा गया फिर जागर के बेहेवियर को पढ़ा गया तो बुद्धी परेशन विशय है क्या है तो सिख्षा मनुवए ज्यान का फिर पूझा गया है कि सिख्षक मनुवए ज्यान के ज्यान द्वारा बालकों की क्या होती है तो बुद्धी तथा रुचियों की जानकारी करके सिख्षा देते हैं और आर्थिक स्थिती तथा पादिवारिक स्थिती को जानकारी लेकर सिख्षा देते हैं इसलिए बताया गया है कि हर चीजे एक सिक्षा को जानी जरूरी होती है कि बच्चे की रुची क्या है प्रप्रती कैसी है बहुत सारे बच्चे जो उनका economic status अच्छा ने रहे होता या फिर हम बात करें कि पारिवारिक status अच्छा है या फिर नहीं है मनुवज्ञान का सिक्षा के शेत्र में योगदान है अब इस इकुछा बाल केंद्रित हो गई है और शिक्षक बालगों से निकट का संपर्क स्थापत करने का प्रयास करते हैं और सिक्षक को चातुर की अवशक्ता का ज्यान है आवशक्ता क्या है आपकी बिल्कुल बच्चे को समझ में नहीं आप बिल्कुल उसको according समझा दो यानि कि बाल के इंद्रि सिक्षा मनोवेग्यान का सिक्षा के शेत्र में यह योगदान रहा है ठीक फिर सिख्षा मनुवैग्यान एक विज्ञान है यह क्या है तो सैख्षिक सिध्धानतों का सिख्षा मनुवैग्यान एक विज्ञान है किसका तो सैख्षिक सिध्धानतों का यह क्या है विज्ञान है यहाँ पर क्या है आप देखिए हम विज्ञान में क्या पढ़ते हैं वि तो जब आप सिक्षा मनोवज्यान में आप सेक्षिक सिध्धानतों को क्या बताया गया है ये किसका विज्धान है तो सेक्षिक सिध्धानतों का ही तो विज्धान है ये ठीक ये सब हमने पढ़ा हुआ है जो मैं बोर रहे हुआ आपको educational psychology तो educational psychology को आप लोग जा करके देखिये मैंने पढ़ाया हुआ है वहाँ पे हमारे तीन lecture हुए है तो वहाँ पे आपको चीज़े clear हो जाएंगी ठीक फिर क्या है सिक्षा मनोवज्यान की उत्पत्ती मानी जाती है कब तो वर्ष उन्नसों में सिक्षा मनोवज्यान की उत्पत्ती मानी जाती है ऐसा माना गया है ठीक फिर मनोवज्यान शब्द के समानांतर रेजी भाषा के शब्द psychology की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है तो यह ग्रीक भाषा से हुई है यह भी मैंने बताया हुआ है कि किस भाषा से हुई है तो ग्रीक भाषा से हुई psychology ठीक है psychology मतलब psycho और locus यह क्या है तो यह ग्रीक भाषा है तो ग्रीक भार्षा से इसकी उत्वत्ती हुई है ठीक है तो आज की क्लास को हम यहीं पेंड करेंगे यह जो आज की क्लास रही है यह आपके CGTED सीटेड में एक important role play कर सकते हैं जहाँ पर आपको सेक्षिक मनोवग्या से सम्मंदित इस तरीके की यदि प्रशन आते हैं तो की क्लास को यहीं पे हमेंड करेंगे इस क्लास यदि अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक कीजेगा comment section में comment करके भी बताएगा कि इस तरीके की one liner series आपको कैसी लग रही है जादा से जादा लोगों तक share भी ज़रूर कीजेगा क्योंकि जादा से जादा लोगों तक जैसे कि ये bell button को on रखिए, जिससे हम जो भी वीडियो डाले, notification बटन इसे बोलते हैं, तो इस bell button को on रखिए, जिससे हम जो भी वीडियो डाले, तो आप तक पहुँशती रहें, next session में फिर हम बहुत जब मिलेंगे, next session तक के लिए, optimistic learning, thank you for the session, जै हिंद, जै भारत!